क्या हाल है मित्रों, I hope कि आप सभी अपने घर में सेफ होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम integration पढ़ने वाले हैं। पार्ट फर्स्ट है ये, इसमें तो मतलब बेसिक्स ही पढ़ेंगे। अच्छा, बेसिक्स पढ़ेंगे तो यार आपको बहुत सारे क्वेश्चंस आते भी होंगे, लेकिन मैं आपको फिर भी कहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें बेसिक्स में भी नहीं पता चलेंगी। मैं बेसिक्स को भी पूरा खोल दूंगा अंदर तक, आप एक क्वेश्चन से सौ क्वेश्चन कर लोगे आगे के, ठीक है। तो वीडियो ज़रूर देखना, तो वीडियो से चिपक जाओ और देखना इसको बिल्कुल लास्ट तक। मिलते हैं आगे। तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। एक्स की पावर फोर का integration करना है, बहुत ही आसान है। क्या करेंगे, एक पावर ऊपर ऐड कर देंगे, एक पावर नीचे ऐड कर देंगे, कांस्टेंट ज़रूर लगाएंगे। कांस्टेंट नहीं लगाओगे तो टीचर नंबर काट लेगा, तो कांस्टेंट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, इस क्वेश्चन को लिखना कैसे है, देखो अगर पेपर में एमसीक्यू की फॉर्म में आया तो आप ऐसे एक लाइन में उड़ा सकते हो, लेकिन अगर सॉल्व करने के लिए आया तो यार पूरा लिखना होता है ऐसे फॉर्मेट के साथ। तो कैसे लिखेंगे देख लो, आप इसको पहले हाईलाइट कर लोगे, उसके बाद integration कर दोगे, आंसर लिख दोगे, और अगर फॉर्मूला लिख दोगे तो क्या ही बात हो जाएगी, साइड में लिखा हुआ है जैसे कि कैसे आया है, फॉर्मूला लिख दोगे तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज़ है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, देखो ये जो फॉर्मूला है ना, ये हर एन की वैल्यू के लिए वैलिड है, बस एन की वैल्यू माइनस वन नहीं होनी चाहिए, एन की वैल्यू माइनस वन नहीं होनी चाहिए, बाकी कुछ भी हो सकती है, हर किसी के लिए वैलिड है। एक चीज़ और, यहाँ पर फॉर्म देख लो, ये क्या है, ये जो x की पावर n है ना, ये हमेशा ऊपर होना चाहिए, बटे में नहीं होना चाहिए। मतलब जब x की पावर n होगी तभी ये क्वेश्चन होगा, तभी आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, उसके अलावा ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते, और n की पावर माइनस वन पे अप्लाई नहीं कर सकते। समझाओ इस चीज़ को, चलो देखो आ जाओ नेक्स्ट स्क्रीन पे। देखो जैसे मान लो पेपर में वाला क्वेश्चन आ गया, वन बाय एक्स क्यूब का integration करना है आपको, तो कैसे करोगे? अब कुछ बच्चे सोचेंगे यार ये तो हो ही नहीं पाएगा, भैया ने पढ़ाया नहीं। नहीं, ये पीछे ही पढ़ाया अभी। एक काम करेंगे, इसको ऊपर ले जाएंगे, एक्स की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। अब ये तो अपना उसी फॉर्म में आ गया ना, मैंने क्या बोला था, पावर कैसी भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, बटे में भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, माइनस वन नहीं होनी चाहिए बस। तो ये माइनस वन तो नहीं है, मतलब सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर दूँ। अब ये एक्स की पावर एन की फॉर्म में आ गया ना, तो क्या होता है फॉर्मूला, एक पावर ऊपर ऐड होती है, एक पावर नीचे ऐड होती है, आंसर क्या आ जाएगा, एक्स की पावर माइनस टू नीचे माइनस टू प्लस सी लगाना ज़रूरी है। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पर बच्चे गलती करते हैं कि वो यहीं पर आंसर को छोड़ देते हैं, यहाँ पर एक्स की पावर माइनस में नहीं होनी चाहिए, तो इसलिए इसको नीचे लाना पड़ेगा, तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर हो गया प्लस सी, ठीक है, आसान था।
तो देखो यार यहाँ पर मैंने इस चीज़ को समराइज़ भी किया हुआ है, एज अ ट्रिक बोल सकते हो आप इसको, कि यार अगर कभी भी एक्स की पावर बटे में होगी, एक्स की कोई भी पावर बटे में लिखी होगी तो आप उसका integration नहीं कर सकते। कब करोगे? जब आप इसकी पावर को ऊपर ले आओगे। तो ऊपर लेकर आना है ज़रूर, पहले ऊपर लाओगे फिर integration करोगे, फिर उसको नीचे भी लेकर जाओगे। ठीक है, पूरा फॉर्मेट आ गया समझ में। अगर मान लो पेपर में क्वेश्चन आ जाए वन अपॉन एक्स का integration, तो बच्चे क्या करेंगे, एक्स की पावर को ऊपर ले जाएंगे, अब integration कर देंगे, करें एक पावर जोड़ दी, नीचे भी एक पावर जोड़ दी, भाई ये तो ज़ीरो बन रहा है, ऊपर तो एक्स की पावर ज़ीरो, एक्स की पावर ज़ीरो क्या होती है वन, नीचे तो ज़ीरो बन रहा है, ज़ीरो ज़ीरो आ गया नीचे तो यार इन्फानाइट हो गया ये, मतलब ये तो पॉसिबल ही नहीं है। और मैंने बताया भी था कि एक्स की पावर अगर माइनस वन हो तो आप क्वेश्चन को नहीं कर सकते, ये माइनस वन ही तो था, अगर बटे में भी लिखा हुआ है उसको ऊपर लेकर जाओगे माइनस वन ही हो गया, मतलब ये वाला फॉर्मूला इसमें वैलिड नहीं होगा। मैंने आपको समझा भी दिया क्यों नहीं होगा। तो क्या होता है इसका integration, फिर इसका integration होता है लॉग एक्स। कैसे पता चला हमें लॉग एक्स होता है? क्योंकि लॉग एक्स का डेरिवेटिव ये होता है, तो इसका integration क्या होगा, यही तो होगा। डेरिवेटिव और integration क्या है, एक दूसरे का रिवर्स प्रोसेस ही है, तो आप ऐसे निकाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है कि यार अगर एन की वैल्यू माइनस वन होगी तो इसका integration क्या हो जाएगा, लॉग एक्स हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक्स क्या है, लीनियर है। लीनियर का मतलब समझते हो, मतलब इसकी डिग्री क्या है, वन है। तो किसी भी फंक्शन की अगर डिग्री वन है तो उसका सीधा लॉग एक्स आंसर हो जाता है। जैसे मान लो मैंने आपको बोल दिया एफ एक्स का integration कर दो, तो आप एफ एक्स का कैसे करोगे, जो भी पावर होगी ऐड कर दोगे। अगर मान लो मैंने बोल दिया वन अपॉन एफ एक्स का, तो वन अपॉन एफ एक्स का कैसे हो जाएगा integration, लॉग एफ एक्स, क्योंकि नीचे फंक्शन कैसा है, लीनियर। अगर यहीं पर मैं एफ एक्स का स्क्वायर कर देता तो इसके आगे आप लॉग नहीं लगा सकते थे, इसको ऊपर लेकर जाते फिर आप इसका integration करते। ठीक है, तो कोई भी फंक्शन जो लीनियर हो उसमें आप लॉग लगा सकते हो। ठीक है, चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलो देखो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। तो यहाँ से मैं आपको चार चीज़ें करा दूंगा। रूट एक्स का डेरिवेटिव भी याद रखना, रूट एक्स का integration भी याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट याद रखना। पेपर में सॉल्व करोगे तो भूल जाओगे बार बार, टाइम वेस्ट होगा, बहुत जगह यूज़ होता है ये। और वन बाई रूट एक्स का निकाल लें, कैसे करेंगे इसका डेरिवेटिव। डेरिवेटिव कैसे करते हैं, डेरिवेटिव तो याद ही होगा, पावर आगे आ जाती है और एक पावर कम हो जाती है। तो रूट एक्स को मैं लिख सकता हूँ वन बाई टू, तो पावर आगे आ गई, वन बाई टू आगे आ गया, एक्स वन बाई टू में से एक पावर घटा दी तो क्या आ गया, माइनस वन बाई टू, और इस माइनस वन बाई टू को नीचे भी लेकर जाऊँगा तो ये हो गया प्लस का वन बाई टू, और वन बाई टू को क्या लिख सकते हैं फिर से, रूट एक्स। तो यार डायरेक्ट याद रख लो ना इसका क्या होता है, one by two root x. Derivative क्या होता है रूट एक्स का, one by two root x. अच्छा ऐसे integration कर लो। integration कैसे करोगे, इस रूट एक्स को ऐसे लिख सकते हो, एक्स की पावर हाफ। अब इसमें वही वाली फॉर्म लगा दो ना, एक्स की पावर एन वाली, एक पावर जोड़ दो ऊपर, एक पावर नीचे जोड़ दो, यही आ जाएगा। एक्स की पावर तीन बटा दो और बटे में भी तीन बटा दो, और सी तो लगाना ही है, कांस्टेंट तो ज़िंदगी है। एक और आ जाता है, वन अपॉन में आ जाए तो क्या करोगे, वन अपॉन में रूट एक्स आ जाएगा तो क्या करोगे, वही करोगे। सबसे पहली चीज़ क्या, इसको ऊपर लेकर जाओगे वन बाय रूट एक्स को। तो जब रूट एक्स को ऊपर लेकर जाऊंगा तो क्या इसकी पावर माइनस में नहीं हो जाएगी, माइनस वन बाई टू। अब इसका डेरिवेटिव कर दो, डेरिवेटिव करेंगे तो क्या होगा, माइनस वन बाई टू आगे आएगा, माइनस वन बाई टू में से एक पावर कम होगी, क्या आ जाएगा minus three by two. Minus three by two को नीचे लेकर जाऊंगा तो प्लस का थ्री बाई टू। तो इसको भी डायरेक्ट याद रखना। और इसका integration कैसे करोगे, integration भी ऐसी होएगा। यहाँ तक पहुँच गए ना, अब एक पावर जोड़ दो और नीचे एक पावर जोड़ दो, सॉल्व करोगे आ जाएगा आपके पास। तो याद रखना डेरिवेटिव रूट एक्स का क्या होता है, one by two root x, integration होता है ये, इसका क्या होता है ये होता है, और इसका integration क्या होता है टू रूट एक्स। सिंपल है। चलो आगे चलते हैं। डेरिवेटिव और integration किसका, ए एक्स का, पता ही होगा ए एक्स क्या होता है। तो ए एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है याद करो, थोड़ा सा फॉर्मूला लिखवा रहा हूँ पहले मैं। जब मैं ए एक्स का डेरिवेटिव करता हूँ तो पहले तो मुझे ए एक्स ही मिल जाता है, फिर मुझे मिलता है लॉग ए, और फिर मैं एक्स का भी डेरिवेटिव करता हूँ। याद रखना एक्स का दोबारा से होता है, तो यहाँ पर एक्स का जब मैं करूँगा तो वन ही आ जाएगा, इसलिए फॉर्मूले में आपको दिखता नहीं है, लेकिन याद रखना एक्स का भी होता है। ए एक्स का integration क्या हो जाएगा फिर, ए एक्स अपॉन में लॉग ए, उल्टा हो जाएगा ना, क्योंकि ये उल्टा होता है प्रोसेस। अच्छा, ई एक्स का डेरिवेटिव ई एक्स ही होता है, फिर एक्स का दोबारा से होता है तो वन आ जाता है, लेकिन हम उसको लिखते नहीं है फॉर्मूले में। ई एक्स का integration क्या होता है, ई एक्स प्लस सी। तो ये कुछ फॉर्मूले थे जो आपको याद रखने हैं। अच्छा एक चीज़ और, स्क्रीनशॉट लेकर रखना, पढ़ भी सकते हो बाद में, बाकी पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसी के ऊपर है। ये क्वेश्चन है आपके पास, कुछ पांच क्वेश्चन है टोटल। करें भाई, पहला वाला देखो। अब ये क्वेश्चन कैसे होगा, जो पढ़ाया है ना वही फॉर्मूला यूज़ करूँगा सिर्फ। देखो क्या कर देंगे, देखो क्या करेंगे, इस x को मैं यहाँ पर चढ़ा सकता हूँ, यहाँ पर जो x था उसको मैंने पावर में चढ़ा दिया। आपको पता ही है लॉग की एक प्रॉपर्टी होती है कि लॉग की पावर हम आगे लेकर आ सकते हैं। भाई जब आगे लेकर जा सकते हो तो पीछे भी ले जा सकते हो दोबारा से, तो मैं इसको पीछे ले गया, ठीक है। अब ये बेस और ये वाला बेस सेम है, ये ई और ये ई सेम है। जब लॉग का बेस सेम होता है और यहाँ पर भी ये चीज़ सेम होती है तो ये पूरी की पूरी चीज़ क्या हो जाती है, कंपेयर हो जाती है और ये कट जाती है। तो आपके पास क्या बचा, एक्स ही तो बचा। देख रहे हो कितना तगड़ा मेकअप कर रखा है क्वेश्चन पे, मतलब ये क्वेश्चन ये था आपका, और बच्चे को बस यही स्टेप नहीं पता होता, यहीं पर वो फंसता है। अब कर दो इसका integration, बताया तो ए एक्स का क्या होता है, a x upon log a, हो गया, सिंपल है, ठीक है। ऐसे ये वाला क्वेश्चन हो जाएगा भाई, इसको पावर में चढ़ा दो, देखो थ्री को पीछे पावर में ले गए, ये आ गया थ्री यहाँ पे, ये वाला जो थ्री था इसको मैंने पावर में चढ़ा दिया। अब ये और इसका बेस सेम है, अच्छा जब बेस सेम होगा जब ये कंपेयर होंगे, बिना बेस सेम किए आप कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब क्या बच गया आपके पास, x की पावर थ्री, x की पावर थ्री का तो यार कर ही लोगे, एक पावर ऊपर बढ़ा के लिख देना और उतनी पावर नीचे लिख देना, प्लस सी तो लिखना है ही। अब ये वाला क्वेश्चन देखो कैसे होगा, इस ए को चढ़ा दें यहाँ पे पावर पे, तो क्या बचेगा आपके पास, लॉग ई एक्स की पावर ए, कंपेयर कर लूँ, बेस सेम है, कंपेयर हो जाएगा, क्या बचेगा, एक्स की पावर ए का integration. अब ये कैसे करोगे, तो यार ऐसे ही तो होगा ये, ये क्या है, एक्स की पावर एन ही तो है, ये एक ए क्या होता है, कांस्टेंट होता है ना, आपको पता ही होगा, जो हम कांस्टेंट लेट करते हैं वो सारे ए बी सी में से होते हैं। अल्फ़ाबेट्स में स्टार्टिंग के जो वर्ड्स होते हैं वो कांस्टेंट को डिनोट करते हैं और लास्ट वाले जो होते हैं एक्स वाई जेड, ये सारे वेरिएबल्स होते हैं। तो ये कांस्टेंट है, आपको पता चल गया। जब कांस्टेंट है तो यार अपने वही वाला फॉर्मेट लगेगा ना, एक पावर ऊपर ऐड होगी, एक पावर नीचे ऐड होगी और कांस्टेंट आ जाएगा सी, ठीक है। ऐसे ही एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो ये रहा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, स्टार लगा सकते हैं इसको। तो एक काम करते हैं कि x को कॉमन ले लेते हैं पावर, है ना, x की पावर को कॉमन ले लिया। जब x की पावर को कॉमन ले लिया तो मुझे बताओ ये पूरा एज अ ए की तरह एक्ट नहीं कर रहा है, ये पूरा का पूरा कांस्टेंट ही तो है। ई एक्सपोनेंशियल ए कांस्टेंट, दोनों चीज़ें कांस्टेंट है, तो इसको मैं पूरा का पूरा बड़े वाला ये पढ़ सकता हूँ ए एक्स। तो बस लगा दो फॉर्मूला ए एक्स का क्या होता है, ए एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, a x upon log a, log a, a क्या है हमारा ई ए है ना, प्लस सी, बस ठीक है, इतना ही है, आसान था।
अच्छा ये वाला देखो, ये वाला कैसे करेंगे। अब यार इसमें तो आप इसको पावर में नहीं चढ़ा सकते क्योंकि बेस ही नहीं है आपके पास। यहाँ पर ई होता तभी तो आप करते ना ये काम, ई ही नहीं है, ई गायब कर दिया तो कैसे करोगे, नहीं कर सकते। लेकिन ये क्वेश्चन आसान है, कैसे, ध्यान से देखो, ये आपका ए है, ये आपका पूरा का पूरा एक्स है, ये ए है, अब ये पूरा का पूरा एक्स है। भाई देखो यार फॉर्मूला कब लगता है ये समझो इस चीज़ को, जब किसी कांस्टेंट की पावर वेरिएबल हो तब हम ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं, है ना। तो ये कांस्टेंट की पावर एक वेरिएबल ही तो है, लॉग एक्स वेरिएबल है, टू कांस्टेंट है, तो वही वाला फॉर्मूला लगेगा अपना। फॉर्मूले को समझो तो लगा देते हैं a x upon log a, log a, a क्या है, ये है ना टू, तो लॉग ए आ जाएगा टू प्लस सी, ठीक है ना, आसान था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भाई ये वाला क्वेश्चन देखो पेपर में आ जाएगा, तुमसे होगा नहीं फिर, बिना देखे जाओगे तो उस क्वेश्चन को, तो देख लेना ज़रूर एक बार। क्या करेंगे, अभी तक जो करते आए हैं वही करेंगे, पावर में चढ़ा देंगे हर किसी को, पता है ना, तो हर किसी को पावर में चढ़ा दिया, देखो चढ़ा दिया। अब ये पूरा कंपेयर हो गया, क्वेश्चन छोटा हो गया, मतलब तो मेकअप कर रखा था इस क्वेश्चन के ऊपर। तो क्वेश्चन ये बचा अब आपके पास, x की पावर फाइव माइनस एक्स की power four upon x cube minus x square. अब पूरे क्वेश्चन में से सबसे मिनिमम पावर क्या है, मेरे को तो एक्स स्क्वायर दिख रही है, मिनिमम पावर यही है। तो ऊपर से भी एक्स स्क्वायर को कॉमन निकाल लो, नीचे से भी एक्स स्क्वायर को कॉमन निकाल लो, तो ऊपर क्या बचा आपके पास, ऊपर बचा x cube minus x square, नीचे क्या बचा, क्या बचा नीचे बताओ, नीचे बचा एक्स स्क्वायर को कॉमन निकालें, चलो रहने दो, नीचे से मत निकालो, ऊपर से ही निकाल लो सिर्फ, आसान हो जाएगा ना फिर। ये पूरा कट जाएगा, ये पूरा कट गया, क्या बन गया एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का तो कर ही लोगे, एक पावर ऊपर बढ़ा दो उतनी नीचे लिख दो, और कांस्टेंट तो लगाना भूलना नहीं है। तो ये था इस पूरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन। स्क्रीनशॉट ले लो, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो ये दो फॉर्मूलेज देख लो। सबसे पहला फॉर्मूला है one plus cos two x का, ये होता है two cos square x, one minus cos two x होता है टू साइन स्क्वायर एक्स।
याद कैसे करोगे इसको, बहुत ही आसान है। अगर प्लस है तो कॉस आएगा, अगर प्लस है तो कॉस आएगा, माइनस है तो साइन आएगा, याद रखना। अच्छा, जोर एंगल पर देना है तुम्हें, यहाँ पर जो एंगल है और यहाँ पर जो एंगल है उसको देखो एक बार, ये हाफ हो रहा है ना यहाँ पे जाके एंगल, तो इसीलिए इसको हाफ एंगल फार्मूला भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें एंगल हाफ करके लिखना होता है आपको, याद रखना। यहाँ पर हाफ होता है और यहाँ पर स्क्वायर होता है, दो और लगाते हैं आगे। तो फॉर्मूला याद हो गया, क्या था, वन प्लस कॉस एक्स का क्या हो जाएगा, अगर मैं वन प्लस कॉस एक्स लिखता हूँ तो क्या हो जाएगा, प्लस है तो कॉस आएगा, तो टू कॉस स्क्वायर एक्स, इस वाले एंगल का आधा करके लिखना होता है तो एक्स बाई टू, यहाँ पर जो एंगल होता है उसका हाफ करके लिखना होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एंगल कुछ भी आ जाए, इसीलिए मैंने इसको सर्कल करा है, एंगल कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि टू एक्स ही होगा, कुछ भी हो सकता है। अगर यहाँ पे साठ डिग्री है तो यहाँ पे तीस डिग्री आ जाएगा, हाफ हो जाता है, याद रखना इसको, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इसी के ऊपर क्वेश्चंस भी देख लो कुछ, देख लें भाई, चलो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा ये वाले क्वेश्चन तुमसे हो गए तो, मतलब तुम सुपर इंटेलिजेंट हो। देखो क्या मैंने अभी फॉर्मूला पढ़ाया नहीं तुम्हें, इस ये जो नीचे लिखा हुआ है one plus cos two x को क्या लिख सकते हैं, टू कॉस स्क्वायर एक्स, इस एंगल का आधा करना होता है तो एक्स ही आएगा, डी एक्स। अब तो ये बहुत ही आसान हो गया, टू से टू कट गया, क्या बचा, one plus cos square x. अच्छा, one plus cos square x को ऐसे नहीं लिख सकते, sec square x d x, और सेक्स स्क्वायर एक्स का क्या होता है integration, tan x plus c, आसान है। अच्छा नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आपको होमवर्क में करना है क्योंकि दोनों सेम है। जो क्वेश्चन सेम होंगे एक मैं कराऊंगा, एक आपको खुद करना होगा। तो ट्वेल्थ हो जाएगा, I hope आप कर लोगे। थर्टीन कराता हूँ, तो देखो कैसे करेंगे इसको। रूट में है तो कोई दिक्कत नहीं है, रूट में भी चल जाएगा फॉर्मूला। integration बनाया, रूट बनाया, one plus cos two x को लिख दिया two cos square x upon two तो चल ही रहा है, टू से टू कट गया। अच्छा इससे रूट से हम स्क्वायर को काट सकते हैं तो कॉस एक्स आ गया। कॉस एक्स का integration सबको पता है, साइन एक्स प्लस सी, ठीक है भाई। देखो एक करा दिया, ये दूसरे वाला कर लेना क्योंकि सिमिलर है। और क्वेश्चंस देख लेते हैं, तो दो ही क्वेश्चंस हैं, उसके बाद इस वीडियो को एंड करते हैं क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाना चाहता मैं, फिर बच्चे देखते नहीं हैं। तो लगा दो इसमें फॉर्मूला, यार फॉर्मूला तो जानते ही हो ना, एक माइनस वाला करा देता हूँ, चलो ये वाला। तो कैसे लिखोगे इसको, two sine square x d x, सही है। अच्छा यार टू को बाहर निकाल लो तो रूट टू आ जाएगा, अंदर क्या रह जाएगा, Sine x. क्यों साइन एक्स है क्या? क्योंकि अगर आप इस पर रूट भी लगाते हो, स्क्वायर है तो ये कट ही जाएगा अल्टीमेटली, इसीलिए मैंने क्या लिखा है, साइन एक्स। तो साइन एक्स लिख देते हैं डी एक्स। और साइन एक्स का integration क्या होता है, माइनस कॉस, तो माइनस यहाँ लगा देते हैं, ये हो गया कॉस और ये हो गया प्लस सी। प्लस सी लगाना मत भूलना बस, ठीक है। तो यार यहीं तक थी हमारी वीडियो। जितने भी क्वेश्चन कराए इंपॉर्टेंट थे, पेपर में आ सकते हैं एमसीक्यू की फॉर्म में। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। बाकी आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अगर इतनी मेहनत नहीं करना चाहते तो, तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। मिलते हैं सेकंड पार्ट में।